तो कुल मिला के मेरा कहने का मतलब ये है कि प्रैक्टिकल के लिए तरीका क्या है तैयारी करने का, वो मैंने आपको बता दिया है। आपके पास जो भी प्रैक्टिकल हो उनके ऑब्जेक्ट को देखिए, उसके फॉर्मूले को अच्छे से याद कर लीजिए और चीटिंग मत करिए, ईमानदार रहिए, अच्छे से व्यवहार करिए, अच्छे से कॉपी लिखिए, अच्छे से राइटिंग लिखिए। अगर मना किया जा रहा बात करने से तो मान जाइए। हेलो प्यारो, <clears throat> नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से। प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन की डेट आप लोग को मिल चुकी होगी और एक फरवरी से पंद्रह फरवरी का जो टाइम स्लॉट है हमारे पास, उस टाइम स्लॉट में हमारे प्रैक्टिकल होने वाले हैं। आप लोग को भी धीरे धीरे इसकी इन्फॉर्मेशन मिल चुकी होगी और इसके बाद फिर हमारे थ्योरी के एग्जाम शुरू हो जाएंगे। तो धीरे धीरे माहौल बनना शुरू हो चुका है एग्जामिनेशन का। प्रैक्टिकल को लेके हमें एक ऐसा बर्ताव रखना चाहिए, क्योंकि थ्योरी के लिए तो हमारे पास एक अपना अलग सा कुछ अनुभव है, बट प्रैक्टिकल के लेकर के हमारे पास क्या होना चाहिए। अगर मैं बिल्कुल रॉ, बिना किसी फिल्टर के अगर मैं अपनी विचारधारा यहाँ पर अपने फैलाऊं तो मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि अगर आप एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी में हो, प्राइवेट कॉलेज में हो, तो लैब को लेकर के आपको बहुत ज़्यादा चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपकी अटेंडेंस रही है, अगर आपने इससे पहले प्रैक्टिकल की लैबें अटेंड की हैं, अगर आपकी लैब के जो कर-, कर्मचारी हैं और जो लैब के जो टीचर हैं जो स्पेसिफिकली लैब में रहते हैं, आपको थ्योरी पढ़ाने वाले हो सकता है अलग हो, लैब वाले अलग हों, तो अगर टीचर के साथ आपका रवैया सही रहा है, मतलब रिस्पेक्टफुल रहा है, आपने टीचर को एज अ टीचर ट्रीट किए हैं और साथ ही साथ आप अटेंड रहे हो और आपने जो फाइल वगैरह दी गई है वो फाइल को अगर आपने प्रिपेयर किया है तो आपको अच्छे नंबर मिल रहे हैं। अब आप कहोगे सर अच्छे नंबर कितने होते हैं, तो मैं परसेंट वाइज बात करूं तो पचहत्तर परसेंट से ऊपर नंबर दे दिए जाते हैं, ये टारगेट बना के रखा जाता है। नॉर्मली जैसे हम किसी यूनिवर्सिटी में गए, कोई प्राइवेट कॉलेज में गए, तो वो कहते हैं भाई थ्योरी तो हमारे हाथ में है नहीं, थ्योरी पता नहीं है क्या करेंगे, वो तो अपना अपना जैसा जिन्होंने जो हिसाब बना रखा है, लेकिन जो लैब हमारे हाथ में, कम से कम लैब को तो हम ठीक कर सकते हैं। तो एक तरह से सपोर्टिव रहता है आपका और लैब में बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है। लैब इज़ समथिंग मतलब बहुत ही प्रॉब्लमेटिक नहीं होता। लेकिन अच्छे मतलब एक होता है एवरेज पचहत्तर, लेकिन पचहत्तर से पंचानबे तक पहुंचने का मौका आपकी तैयारी आपको देती है। तो पचहत्तर, हम मैं थोड़ा ज़्यादा करूँ, सत्तर परसेंट तक तो नंबर दे दिए जाते हैं। जैसे मान लो बीस नंबर है तो कह देता है कि चौदह नंबर हमको मिनिमम देने हैं, मतलब it is just for example, तो बीस में से चौदह देने हैं। तो जैसे हम एग्जामिनर बन के गए, हमने वहाँ पे बच्चों का वाइवा लिया, बच्चों से बात किया, तो हमारे पास एक लिस्ट होती है, उस लिस्ट में हम कोडिंग करा करते रहते हैं, कुछ अल्फा बीटा गामा जैसे कोडिंग हमने पहले डिसाइड कर ली कर ली होती है। तो वहाँ पर क्या होता है, उस मुझे मालूम है कि जो बच्चा मुझे वाइवा दे रहा है उसको बीस में से चौदह नंबर तो देंगे ही देंगे, वो टीचर दे देंगे। फिर उसके बाद अब मेरे पास क्या होता है, एज एग्जामिनर क्या होता है, मुझे किसी को उन्नीस नंबर दिलवाना है, मैं दिलवा सकता हूँ। हम वो कह सकते हैं आपके जो, जो आपके यूनिवर्सिटी के एग्जामिनर होते हैं, तो मैं एक्सटर्नल हूँ और वो आपके जो इंटरनल एग्जामिनर होते हैं, मैं उनसे कहूँगा नहीं नहीं ये बच्चा बहुत अच्छा है, इसको आप प्लीज़ नाइन्टी नंबर दे दीजिए।
मैंने अपने अपने पास जो मेरे पास अटेंडेंस शीट होती है उसमें मैंने टिक कर लिया। क्यों हम ऐसा करवा रहे हैं? क्योंकि मुझे देखा है वो औसत से अच्छा है, वो अच्छा परफॉर्म कर रहा है, उसने अच्छे से प्रैक्टिकल किया है, वो वाइवा अच्छा दे रहा है, उसकी कॉपी अच्छे से लिखी है, सब चीज़ अच्छा है। अब होता क्या, दुर्भाग्य यहाँ पर ये होता है, अगर वो बच्चा भी इन्हीं, एक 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 बच्चा ऐसा कैटेगरी है जिसको जो कभी लैब नहीं आया, जिसने कभी लैब में इक्विपमेंट गया तो आईपीस निकाल के भाग गया, या कुछ जानबूझ किसी दोस्त का प्रिज्म तोड़ दिया, कुछ ऐसे ये मतलब एक तरह से तो मतलब एक उस तरह के मानसिकता के लोग होते हैं ना, नॉन सोशल एलिमेंट किस्म के जो होते हैं, तो उनको उनको भी चौदह मिल रहा है तो बड़ा खुश है, कुछ नहीं मैं किसी लायक के नहीं, मुझे फोर्टीन नंबर मिल गए, बहुत मिल गया। लेकिन एक जो एफर्ट कर रहा है, जब उसको फोर्टीन नंबर मिलते हैं तो उसका मेहनत से विश्वास उठ जाता है। This is a fact. इस उम्र में जब आप बीस बाईस बीस साल के लगभग हैं और उस दौरान आपके मन में एक एग्जाम्पल आपको सामने सेट हो जाता है कि भाई मेहनत करने से क्या होगा, मैंने की थी फला लैब में मेहनत, मुझे तो बीस में से चौदह नंबर मिले, तो फिर क्या अच्छा, उससे अच्छा तो वो जो दिन भर बाइक से घूमा करता था, इधर उधर बातें किया करता था, उसको भी उतने ही मिले, तो फिर मेरा क्या, मुझे मेरे पढ़ने का क्या फ़ायदा। ये एक बहुत ही प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन हो जाती है और एक बहुत ही बहुत ही बुरा एक दिमाग पे असर होता है। तो एज ए एक्सटर्नल एग्जामिनर मैंने जो देखा है, या जो मेरे मेरे फर्टिलिटी के लोग हैं, जो हमारे साथ के लोग हैं, वो ये ज़रूर करते हैं कि जो बच्चा लायक नहीं है किस तरह का, उसको मिल गया चौदह, ठीक है, लेकिन जो लायक दिख रहा है उसको अच्छे से अच्छे नंबर देने चाहिए। तो आपके प्रैक्टिकल, आपको डोंट वरी, मैंने यहाँ लिखा है कि पास तो हो जाओगे, पास क्या, आपको सत्तर परसेंट तक के नंबर मिल जाएंगे, लेकिन अगर आप एक हाई ग्रेड की तरफ जाना चाह रहे हो then you have to perform in the practical examination. तो वो आपको नब्बे पंचानवे परसेंट तक देने, वहाँ ऐसा कोई नहीं कि थ्योरी में पंचानवे लाना हो सकता है, कभी मुश्किल होता हो, लेकिन प्रैक्टिकल में पंचानवे परसेंट नंबर लाना नहीं है। बल्कि मैंने तो कुछ जगहों पर पूरा हंड्रेड परसेंट नंबर उसको दिलवाया है, जो कि वो मुझे आखिरी में साइन करने के लिए आती है। तो जब एग्जामिनर बन के जाते हैं तो जो भी हमने मार्क्स दिए हैं आखिर में वो मार्क्स हमारे साइन से ही अप्रूव होते हैं। जब वो मार्कशीट आती है तो मैं अपने रजिस्टर में देखता हूँ, मेरे पास जो शीट थी कि इस बच्चे को मैंने कहा था थोड़ा अच्छा दो, हाँ उसको मिले अच्छे नंबर, इसको कहा था हाँ उसको अच्छे नंबर मिले। और जनरली हम सब एक दूसरे की बात को ऑनर करते हैं। अगर हम एज अ एक्सटर्नल एग्जामिनर कुछ कह रहे हैं तो हमारे साथी जो इंटरनल एग्जामिनर है दूसरे कॉलेज के, वो ऐसा नहीं कहेंगे सर आपने ऐसा कैसे कह दिया, वो कहेंगे नहीं ठीक है सर आपने परखा है मैं देता हूँ। मुझे कुछ नियम रखे हैं कि मुझे चौदह नंबर या पंद्रह नंबर से कम नहीं देने हैं, लेकिन मुझ पर किसी ने ये बंदिश नहीं लगाई किसी को बीस नहीं देने। हाँ बीस देने के भी है, अगर वो एक्सटर्नल एग्जामिनर लिख के जा रहे हैं बीस देना है तो उसको देना है। तो this is very important thing. और ये ये जो दो चार छः नंबर का ये जो बीस परसेंट का जो गैप आता है ना, ये बहुत बड़ा गैप होता है, ये बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है और साथ ही साथ उत्साहवर्धक भी होता है। तो उस बच्चे को दिखता है जो कहता है अरे मुझे सत्तर परसेंट मिले हैं, इनको हंड्रेड परसेंट मिले हैं, जो तीस परसेंट गैप है ना, वो उनकी उस मेहनत का वो अंतर होता है। होता क्या फिर अगले सेमेस्टर में जो बच्चे जाते हैं जिनको अच्छे मिले हैं उनको विश्वास जमता है कि नहीं मेहनत करने से मिलते हैं नंबर, उनके पास एग्जाम्पल है, और दूसरे वाले को मोटिवेशन मिलता है कि मेहनत कर जाएंगे तो लैब में तो हम कर ही जाएंगे। तो मुझे लगता है एज अ टीचर हम दिशाएं बदल सकते हैं इस एक्टिविटी के थ्रू।
तो आपको अपने टीचर के साथ थोड़ा सा रिस्पेक्टफुल रहना है। ये प्रैक्टिकल चीज़ें बता रहे हैं, ये बहुत आदर्श बातें नहीं कर रहे हैं, ये हम वो कर रहे हैं जो हमने देखी हैं पिछले सालों में जब से हम पढ़ा रहे हैं और इस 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 प्रोफेशन में हैं, तो ये देखा है हमने, ये चीज़ें मायने रखती हैं। एक बहुत बड़ी बहुत ज़रूरी चीज़ होता है नो चीटिंग। आप चीटिंग करने के लिए किसी तरह के पुर्ची, मोबाइल फ़ोन या इसका इस्तेमाल कतई मत कीजिएगा। लैब एक ऐसी चीज़ है जहां आप पास हो रहे हो ठीक ठाक तरीके से, वहां आप इन चीज़ों का इस्तेमाल करके खुद अपने जड़ में माठा डाल देते हो, खुद से खुद से खुद को तबाह करने की स्थिति में आ जाते हो। क्योंकि जब ये चीटिंग हो जाता है तो ये यूएफएम पॉलिसी में आ जाता है, और फिर यूएफएम पॉलिसी में फिर तो आप समझ रहे हो कोई सुनवाई नहीं है। लैब फेल हो जाओगे तो फिर अगले साल तुमको फिर इसमें एग्जाम देना पड़ेगा, ये एक बैक वाली सिचुएशन बननी शुरू हो जाती है, वो बहुत ही प्रॉब्लमेटिक है। और सिर्फ किस लिए, अपनी एंजाइटी कंट्रोल नहीं कर पाए या किसी कहने में आ गए, सर ये मेरी पुर्ची नहीं किसी और ने दी थी, सर मैंने याद करने के लिए रखी थी, कुछ भी बहाने बनाओ कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वो नत्थी होकर चली जाएगी। तो प्लीज़ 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 पुर्ची वगैरह मोबाइल फ़ोन इसका इस्तेमाल मत करिए, जनरस रहिए जैसे होते हैं। अच्छा, अगर आपके पास, अगर आपके यहाँ लैब फाइल बनवाई गई है, मोस्टली बनवाई जाती है, तो इफ़ एप्लीकेबल, तो आप लैब फाइल को अच्छी तरह से बनवा लीजिए, अच्छी राइटिंग में हो, ग्राफ पेपर उसमें लगे हों, थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा आपको, अच्छे नंबर लाने हैं वहाँ पर, तो अपनी कंप्लीट करिए, लैब फाइल को कंप्लीट कर लीजिए, उसको अच्छी तरह से कवर कर लीजिए, किसी अच्छे तरीके से कवर कर लीजिए। आप कहोगे सर कवर करने से क्या होगा? होगा ये कि आपका एटीट्यूड वहाँ दिखता है, आप एक कवर्ड कॉपी लाते हो तो एक सलीके से काम करने वाले व्यक्ति के रूप में आप देखे जाते हो, एक इंप्रेशन वहाँ पर होता है, और दुनिया आप सलीके से ही काम करके किसी सलीके की जगह पहुंच सकते हो। Random chaotic behaviour is never appreciated, it's a fact. Okay okay और अच्छे तरीके से अगर आपको करना है तो जो आपके पास एक्सपेरिमेंट है, जो आपके पास एक्सपेरिमेंट है, उन एक्सपेरिमेंट के ऑब्जेक्ट आपको याद होने चाहिए। What do you mean by object? जैसे जब आप एक्सपेरिमेंट करते हो तो हर एक्सपेरिमेंट का एक पर्पस होता है, तो जिसको आप ऑब्जेक्ट की तरह से लिखते हो कि भाई मेरा ऑब्जेक्ट है to determine the wavelength of, इसे आप लिखते हो, इसे मैं यहाँ पे लिखूँ अगर, तो जैसे न्यूटन रिंग का है कि to determine the wavelength of wavelength of sodium lamp, to determine the wavelength of sodium lamp by Newton's ring method. Short form में हम यहाँ पे लिख रहे हैं बाय न्यूटन्स रिंग मेथड, ये आपका ऑब्जेक्ट है। फिर ऑब्जेक्ट लिखा, फिर आपने उसके बाद फार्मूला यूज लिखा, फिर उसके बाद आपने लिस्ट काउंट वगैरह लिखा, फिर ऑब्जर्वेशन टेबल बनाई, फिर रिजल्ट, डिस्कशन, प्रिकॉशन, एरर, ये सब आपने वहाँ पर लिख दिया है। अब जब आपसे पूछा जाता है कि अच्छा बताओ व्हाट इज योर ऑब्जेक्ट, तो आपको क्या बोलना है। जैसे लोग कहते हैं, बच्चों से पूछा, बच्चों बेटा तुम्हारा ऑब्जेक्ट क्या है, तो बोलते हैं Newton ring. Newton ring is not the object, Newton ring is the apparatus. What is your object? पूरा स्टेटमेंट बोलो। सर मेरा मेरा ऑब्जेक्ट, हिंदी में, अंग्रेजी जो भी भाषा में आपको, सर मेरा ऑब्जेक्ट है कि मुझे सोडियम लैम्प का वेवलेंथ कैलकुलेट करना है। हाँ, this is this is a right track. ये बोलते ही अच्छा ठीक है, हाँ चलो ओके। आ, फिर अब सवाल बढ़ने शुरू होते हैं। नॉर्मली देखो ऐसा होता है एग्जामिनर के तौर पे जब जाते हैं तो कोई हम प्रश्नावली लेके नहीं जाते हैं कि भाई हमें ये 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 सवाल पूछने हैं कागज में लेकर के। ऐसा इंटरव्यू जैसा नहीं होता है कि हम लेके चले किसी बड़े नेता के साथ इंटरव्यू कर रहे हैं तो हम पहले से क्वेश्चन तैयार करके चले वहाँ पर। आप जो बोल रहे हो उसी से हमारे सवाल निकल रहे हैं। आपने कहा to determine the wavelength wavelength of sodium lamp by the Newton ring method. तो मैंने पूछा अच्छा बताइए कि किसी वेव का वेवलेंथ क्या होता है, what do you mean by the wavelength of a wave? You must know it because it's a matter of eleventh class, wave जब आपने पढ़ा था। सो, आपने कहा कि सर यूनिट मतलब आपने कई तरह से डिफाइन कर सकते हो, to complete a complete to the the distance covered by a oscillatory wave to cover a complete cycle, distance होता है उसको वेवलेंथ कहते हैं। कई तरीके से आप इसको डिफाइन कर सकते हैं, किसी तरीके से आपने डिफाइन किया। कोशिश करिए जब आप डिफाइन करें तो use the pen, use the pen, this shows your confidence. अगर आपने पेन किया और आप जो कॉपी लेके गए हो उसका बैक, उसके बैक पे आप पलट के वहाँ पे लिख के दिखाओ, बेहतर होगा कि आप इस तरह से वेवलेंथ बना के दिखाओ एंड the show कि ये ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस वेव है। आपने वेव बनाई और कहा दो कंसेक्यूटिव ट्रफ, क्रस्ट ट्रफ के बीच की डिस्टेंस को वेवलेंथ कहते हैं। If you know more definition then just explain it. तो ये आपकी एफिशिएंसी को शो करना है। अब देखो बच्चों, आपको हमेशा आप अपनी क्लास के बारे में जानते हो, आपको मालूम है कि आपके क्लास में किस बुद्धि स्तर के बच्चे पढ़ते हैं, कौन स्मार्ट है, कौन डम है, कौन किस तरह का है, आपको मालूम है। तो you know the competition, आपको कंपटीशन मालूम है। सो आपको हमेशा वो जो सबसे लोवेस्ट लेवल होगी आपके क्लास के जो होगी उससे ऊपर रहना है और कोशिश करना है कि आप टॉप में रहो। तो आपको अपनी परफॉर्मेंस ऐसे रखनी है। और आपको लगता है सर इतना इतना क्यों, क्योंकि this is this is the initiation of, एक बहुत ही शुरुआती स्टेप है इंटरव्यू का। आज तो हम सिर्फ आपका नंबर जज कर रहे हैं कि भाई हम आपसे पूछेंगे, आपको नंबर देंगे। आने वाले समय में आपके इस बोलने की शैली पर, आपके इस बात करने की स्थिति पर आपको नौकरियां मिलने वाली हैं। आपको जो इंटरव्यू होते हैं वो इंटरव्यू में आपको क्या लगता है कि आप एक बहुत अच्छे से कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे हो, आप आई कॉन्टेक्ट के साथ बात नहीं कर पा रहे हो, आप बोलते हो तो थूकते हो, या आप अजीब तरह से व्यवहार करते हो, तरह तरह से मुंह बनाते हो, क्वेश्चन पूछता है तो आंखें नचा रहे हो, मुंह बना रहे हो, ऐसा लग रहा है पता नहीं क्या पूछा जा रहा है। ये सारे बिहेवियर जो माइक्रो बिहेवियर्स होते हैं ना, ये सब आपको पीछे ढकेलना शुरू कर देते हैं, क्योंकि उस भीड़ में ऐसे लोग मिलेंगे हमको जो हमसे अच्छे से बात कर रहे हैं, आई कॉन्टेक्ट से बात कर रहे हैं, ध्यान सुन, सुन रहे हैं हमारी बात। तो जब मेरे पास चॉइस की बात आएगी तो मैं आप जैसे अजीबोगरीब तरह का व्यवहार वाले व्यक्ति को मैं क्यों चुनूंगा जब मेरे पास बहुत अच्छे ऑप्शन हैं। तो अपने आप को आपको प्रेजेंटेबल बनाना है, अपने आप को आपको उनके सामने रखना है कि sir I am deserving candidate for your grace, मतलब आपके नंबर जो आप दे रहे हो उसके लिए मैं डिजर्विंग हूँ, या आप जॉब दोगे मैं उसके डिजर्विंग हूँ। You have to prove it. वहाँ और क्रिटिकल होता है क्योंकि वहाँ मेरी कंपनी, अगर मैं एम्प्लॉयर, मैं आपको अपनी कंपनी में लेना चाहता हूँ तो मेरी कंपनी का भविष्य टिका हुआ है कि किसको मैं ले रहा हूँ, किसको मैं पैसा दूंगा तो वो मेरे साथ क्या कंपनी के साथ व्यवहार करेगा। यहाँ ऐसा कुछ नहीं है। तो यहाँ आप प्रैक्टिकल में आप ज़्यादा आसानी से हमको इम्प्रेस कर सकते हैं। हम उस तरह के क्रिटिसिज्म के साथ नहीं बैठे हैं। अगर हमें थोड़ा सा भी किसी के अंदर सकारात्मकता दिखती है तो हम उसको नंबर देने के इच्छुक होते हैं, क्योंकि नंबर ऐसा तो है नहीं कि नंबर को हम रख ले जाएंगे, अपने घर में रखेंगे, बिटिया की शादी में के लिए अभी पैसा जमा कर देंगे, वो नंबर तो वो नंबर हमको डेढ़ गुना हो जाएंगे, क्रेडिट पॉइंट मिलके हमको कई लाख रुपए मिलेंगे, ऐसा कुछ नहीं होना। अगर मैंने आपको दे दिए तो आपके पास चले गए और आपके पास ज़िंदगी भर रहेंगे, आपके मार्कशीट में रहेंगे, नहीं दिए तो वो कहीं नहीं रहेंगे। सो ये कोशिश रहती है कि आपको दे, लेकिन ढूंढना पड़ता है कि जो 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 डिजर्विंग है उसको दे, क्योंकि किसी नॉन डिजर्विंग को जब नंबर मिल जाते हैं ना तो वो बिल्कुल एकदम तबाही फैला देता है। वो सबसे पहले जा जाके उन लोगों को पिंच करता है जो कि पढ़ने वाले होते हैं। वो पर्पजली जाके उन लोगों से कहता है देखो तुम तो बहुत पढ़ने वाले थे, तुमको नहीं मिला, मुझे मिल गया। तो वो क्या करता है ना, वो उसकी उसकी बदतमीजी को कई गुना बढ़ा देता है और एक मेहनत कश व्यक्ति के उत्साह को कई गुना कम कर देता है। तो आपको क्या करना है, आपको इस तरह से एक्सप्लेन करना है, आपको जेंटल तरीके से बात करनी है। मैं मैं कोई खा, मैं आपको लग रहा है ये प्रवचन हो रहा है, प्रवचन नहीं है, ये सिर्फ अनुभव है। मेरा अनुभव जो मैंने खुद महसूस किया है और जो मैं चाहता हूँ कि कैसे मुझसे जवाब दिया जाए, कैसे मुझसे बच्चे बात करें। एक रिस्पेक्ट वाली चीज़ जो होती है ना, वो हमेशा हर जगह लागू होती है। तो अगर हम सवाल पूछ रहे हैं तो कम से कम सामने वाला मुझे सुने तो। बेमतलब की बात पे जानते हुए गलत हो बहस करना, बेमतलब की बहस करना, बदतमीजी करना, आ, किसी को इम्प्रेस करने के लिए आप मुझसे इंसल्ट कर रहे हो, that is not the good way, because this is the personality, this is the flaw in the personality which is very disastrous. तो आपको इस तरह से उसको स, स, मतलब एक्सप्लेन करना है। याद क्या करना है, जब भी आप ऑब्जेक्ट याद करोगे, जो भी आप ऑब्जेक्ट लिख रहे हो उन ऑब्जेक्ट आपको मालूम होना चाहिए और उस ऑब्जेक्ट में जो कीवर्ड है वो आपको मालूम होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल वहाँ पर एक, एक कीवर्ड आया था सोडियम लैम्प, तो आपको अच्छा सोडियम लैम्प, क्या घरों में जो लैम्प जलता है या जो मोमबत्ती जलती है, जो दिया जलता है, वो सोडियम लैम्प एक जैसे हैं? क्या जो सड़कों पे लैम्प जलते हैं क्या वो एक जैसे हैं? What is the speciality of this sodium, क्या ऐसी खास बात है? You must know that कि सोडियम क्या होता है, सोडियम लैम्प क्यों होता है, नॉर्मल लैम्प क्यों होता है। अच्छा, फिर पूछते हैं क्या आपकी लैब, आपके लैब में सोडियम लैम्प के अलावा और कोई भी, सीधे कह देते हैं, और कोई भी लैम्प इस्तेमाल होता है? आपने कहा यस सर, मरकरी लैम्प भी इस्तेमाल होता है, जो आप लोग ग्रेटिंग के साथ एक्सपेरिमेंट करते हैं। Okay, so mercury lamp sodium lamp पे लाइट का क्या अंतर है? आप कहोगे सर सोडियम लैम्प जो होता है वो मोनोक्रोमैटिक होता है। ओके, तो आपने एक और वर्ड उनको दे दिया क्वेश्चन के वाइवा को आगे बढ़ाने के लिए, वाइवा क्वेश्चन आगे बढ़ाने के लिए। What is what do you mean by monochromatic, what is the property of monochromatic? Okay, फिर एक चीज आपको ये जरूर मालूम होना चाहिए कि जो आपका, जो, जो आप यूज कर रहे हो, जो भी आप एपरेटस यूज कर रहे हो, जो भी आप एक्सपेरिमेंट यूज कर रहे हो, उसका प्रिंसिपल क्या है, उसका सिद्धांत क्या है। क्योंकि हर एक्सपेरिमेंट किसी न किसी सिद्धांत पे काम करता है।
किसी सिद्धांत से उसमें फार्मूला बनाया गया, उसी फार्मूले को यूज कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूँ न्यूटन रिंग एक्सपेरिमेंट की, न्यूटन रिंग एक्सपेरिमेंट किस पे काम करता है? तो न्यूटन रिंग एक्सपेरिमेंट जो है वो किस पे काम करता है बच्चों? वो बात, वो काम करता है इंटरफेरेंस पर। तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि न्यूटन रिंग एक्सपेरिमेंट इंटरफेरेंस पे काम करता है। उसी तरह से जो डिफ्रैक्शन ग्रेटिंग का एक्सपेरिमेंट है, डिफ्रैक्शन का एक्सपेरिमेंट है, वो डिफ्रैक्शन पे ही काम कर रहा है, वो डिफ्रैक्शन के फिनोमेना पर काम कर रहा है। ऐसे ही आपके पास पोलैरीमीटर का एक्सपेरिमेंट है, तो जो आपके पास पोलैरीमीटर का एक्सपेरिमेंट है वो किस सिद्धांत पे काम कर रहा है? वो पोलराइजेशन के सिद्धांत पे काम कर रहा है। तो ऑप्टिक्स के आपके पास ये सिद्धांत हो गए। इसी तरह से आपके पास नोडल स्लाइड है, तो किस तरह से लेंसेज में नोट पॉइंट होते हैं, किस तरह से लेंसेज से इमेज बनती है, किस तरह से लेंसेज में फर्स्ट फोकस सेकंड फोकस होते हैं, जो कि ट्वेल्थ का अगेन सब्जेक्ट है, उस पर आपके सवाल पूछते हैं। लेंस, लेंस, लेंस के द्वारा कैसे first focus second focus concept पे काम करते हैं। तो जितने भी आपके पास हैं, आप कोई भी उठा के देख लो। अब मैं अगर कोई एक्सपेरिमेंट बात करूँ आपके साथ, अब वो तो वेरी करते रहते हैं person to person. For example अगर हम बात करें band gap, I don't know आपके यहाँ बैंड गैप का एक्सपेरिमेंट होता है कि नहीं। तो अगर आपके पास बैंड गैप का एक्सपेरिमेंट होता है तो वो भी सॉलिड मटेरियल के अंदर जो बैंड स्ट्रक्चर है, बैंड थ्योरी, बैंड थ्योरी पर बेस्ड ये आपका पूरा एक्सपेरिमेंट है। हॉल इफेक्ट होता है, तो हॉल इफेक्ट जो होता है उसमें, उसमें बेसिकली लॉरेंज फोर्स का रोल होता है कि किस तरह से अगर एक मैग्नेटिक फील्ड लगी है, एक इलेक्ट्रिक फील्ड लगी है, उसमें से अगर हमारा कोई चार्ज पार्टिकल मूव करता है तो उस पर किस तरह के फोर्स काम करते हैं, तो लॉरेंज फोर्स को कहते हैं, उस सिद्धांत पे काम करता है। आप ये बात सर्च कर सकते हैं, you have time, you have internet, just आप एक्सपेरिमेंट पढ़िए और आप चाहे एआई टूल के थ्रू सर्च करिए या आप इस तरह सर्च करिए जस्ट क्रिस्प भाषा में कि किस प्रिंसिपल पे काम करता है। सीधे तौर पे प्रिंसिपल आपको मालूम हो जाएगा। और फिर आप अपनी ट्वेल्थ किताब, इनको पढ़ने के लिए आपको बहुत ऊपर नहीं जाना, सिर्फ ट्वेल्थ किताब को लेकर के इन इन बेसिक चीज़ों को समझ जाओ। मैं हमेशा कह रहा हूँ आपको सुपर परफॉर्मेंस नहीं देनी है, आपको अपने क्लास के जो एवरेज बच्चे हैं उनसे ऊपर की थोड़ी सी परफॉर्मेंस देनी है। क्योंकि हर अगर मैं अगर मैं दो घंटे में तीस बच्चों से बात कर रहा हूँ, जो एक बैच नॉर्मली होता है, तो अगर उस तीस बैच में मुझे पांच लोग अबव एवरेज दिखे, सात लोग अबव एवरेज दिखे हैं, तो जहां सत्तर परसेंट लोवेस्ट है, मतलब बीस में से चौदह नंबर लोवेस्ट है और बीस में से सत्रह अट्ठा सत्रह नंबर थोड़ा अच्छा है, तो मैं डेफिनेटली आपको उन्नीस नंबर और बीस नंबर बीस में से बीस देना पसंद करूंगा, because your performance is relatively better. तो अगर वो चार क्वेश्चन जवाब दे रहे हैं, आप केवल चार क्वेश्चन में से अगर वो एक क्वेश्चन के जवाब दे पा रहे हैं, आप तीन का दे पा रहे हो, आप दो का दे पा रहे हो, तो मेरे ख्याल से you are on the higher side in your class as compare to your class. तो इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखिएगा। और ये मैं अपनी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं जो अपने कह रहा हूँ तो मैं अपने मतलब मैं उन सभी एग्जामिनर्स को लेके कह रहा हूँ, क्योंकि ये कॉमन कंसेसनेस है।
We are not the evil, we are not the, मतलब हम लोग, we are not the bad people, we are teachers. Maybe आपको कोई टीचर बुरा लगता है, अरे कैसे बोलते हैं, बोलते हैं क्योंकि लोगों के तरीके अलग अलग होते हैं। जैसे कोई किस, किसी का अलग अलग तरीका होता है, किसी ड्राइविंग का तरीका अलग होता है, किसी को फिल्मों को दिखाने का तरीका अलग होता है, बात कहने का तरीका अलग होता है, लेकिन अल्टीमेटली सबका लक्ष्य क्या होता है। तो टीचर फेटल, जो पूरी टीचर समुदाय है, उसका एक लक्ष्य है कि जिन बच्चों के साथ जुड़े हैं उनको उनके जीवन में आगे बढ़ें और उनका एक अच्छा अनुभव लेके जाएं। क्योंकि हम टीचर्स जो होते हैं ना, वो पूरी ज़िंदगी आपकी पर्सनालिटी का एक हिस्सा बन चुके हैं। मैं आपके साथ ऑनलाइन जुड़ा हुआ हूँ, मैं आपके साथ फिजिकली कभी शायद हम में से बहुत लोग कभी फिजिकली ना मिल लें, संभव ही नहीं है, लेकिन आप अगर इस वीडियो को देख रहे हो और आपने अगर मेरे पहले वीडियो देखे हैं तो मैं आपकी पूरी पर्सनालिटी में एक छोटा सा हिस्सा मैंने अपना रिजर्व कर लिया और मैं जीवन भर रिजर्व करूंगा। गाहे बगाहे हो सकता है आपको कभी वो हिस्सा मैं याद आऊं आपकी जर्नी में, आपके आपकी सक्सेस के समय आप जब किसी मुकाम पहुंच गए हों, और हो सकता है आप कभी बातों में मुझे कहीं कोट करें या मुझे किसी को सजेस्ट करें या मुझे मुझे बताएं कि मैंने उनसे सुना था और I am I am I am kind of I I follow that person. तो ये इस तरह से ये रिस्पॉन्सिबिलिटी हम सभी टीचर के अंदर रहती है, ये कॉन्शियसनेस हम सबके अंदर रहती है, चाहे हम ऑनलाइन हो चाहे ऑफलाइन हो। अगर नहीं है तो मुझे लगता है दुर्भाग्यशाली बात है, दुर्भाग्य की बात है, हम टीचरों में ऐसा होना चाहिए। तो कुल मिला के मेरा कहने का मतलब ये है कि प्रैक्टिकल के लिए तरीका क्या है तैयारी करने का, वो मैंने आपको बता दिया है। आपके पास जो भी प्रैक्टिकल हो उनके ऑब्जेक्ट को देखिए, उसके फॉर्मूले को अच्छे से याद कर लीजिए और चीटिंग मत करिए, ईमानदार रहिए, अच्छे से व्यवहार करिए, अच्छे से कॉपी लिखिए, अच्छे से राइटिंग लिखिए। अगर मना किया जा रहा बात करने से तो मान जाइए। कुछ जो एक आध घंटे दो घंटे की बात होती है, उसमें थोड़ा सा जो जितना जेंटल हो सकते हो, जितना पोलाइट हो सकते हो, try to be like that. और कोशिश करो कि वो उस, उसका जो अगर आपको लगे उससे फ़ायदा हो रहा है तो उस चीज़ को पूरे जीवन में अपने उतारो। चलिए, best of luck for for your kind attention. और अगर किसी तरह कोई कोई सवाल है या आपको कोई आप आप सभी लोगों को कोई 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 चीज़ कोई पूछना है, आप चाहते हो नहीं सर मुझे एक खास तरह का एक्सपेरिमेंट थोड़ा बता दीजिए, तो मुझे बिल्कुल मुझे खुशी होगी, मैं आपके कमेंट के हिसाब से अपनी वीडियो बनाऊंगा। और जैसा आप लोग कहेंगे, जैसा आपका सजेशन होगा, उसी तरह से हम आपको वीडियो के द्वारा आपको समझाते रहेंगे। और ज़रूर आप लोग कमेंट में अपने आपके एग्जामिनेशन डेट कब है ज़रूर मुझे मेंशन करिएगा, सो that मुझे एक आइडिया लग जाए कि कब तक जो है मोस्ट ऑफ द मेरे जो मेरे जो बच्चे हैं वो मोस्ट ऑफ द बच्चे कब एग्ज़ाम दे रहे होंगे। तो आप अगर वीडियो देख रहे हो और अब वीडियो बंद करने वाले हो तो जस्ट आप मुझे एक कमेंट ज़रूर कर दो कि मेरे एग्ज़ाम कब हैं या कब स्कूल कॉलेज में मुझे कब बताएं, एक्सपेक्टेड क्या होने वाले हैं। चलिए, मेरी तरफ से आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं और अच्छे से एग्ज़ाम दीजिए। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, अपना ध्यान रखिए। Have a nice day. नमस्कार।